क्या आप जानते हो hamas ने इसराइल पे इतने चुपके से इतना बड़ा हमला क्यों किया इस बार? और अपने चारों तरफ इस्लामिक कंट्री के होते हुए इसराइल कैसे बना इतना ताकतवर? ऐसे कई सवाल, बोले तो टोटल पाँच सवाल जो सबके मन में उठ रहे हैं इस वॉर के बाद, वो मैं आपको एक एक करके डिकोड करूँगा। जैसे दो सवाल तो आपने देख लिए, तीसरा सवाल है कि सालों साल इसराइल और पैलेस्टीन के बीच चलने वाली इस लड़ाई का रूट कॉज बोले तो जड़ क्या है, राइट? और फिर क्या है hamas और वो उसका कैसे जन्म हुआ? और पीएलओ और hamas जब दोनों पैलेस्टीन के लिए लड़ रहे हैं तो आपस में इनकी क्यों नहीं बनती है और ये लोग आपस में लड़ते भिड़ते भी क्यों रहते हैं, इसको भी हम लोग देखेंगे। और वर्ल्ड मैप पे अपने चारों तरफ इस्लामिक कंट्री के होते हुए इसराइल इतना ताकतवर कैसे बन गया, राइट? ये ऐसे कई सवाल जो मैंने आपको अभी बताए उन सबको हल करेंगे। ओके, तो चलो जय हिंद फ्रेंड्स। ये हम लोग जानने से पहले मैं आपको एक बहुत ही शॉर्ट ब्रीफ हिस्ट्री दूँगा कि कैसे ये दोनों का जन्म हुआ, इसराइल कैसे बना, इसराइल तो था नहीं पहले, और फिर क्या रीज़न था ब्रिटिशर्स के इसमें क्या रोल है, ऐसे कई सवाल, Hitler का क्या रोल है। मैं आपको बहुत ही शॉर्ट में इसकी हिस्ट्री दूँगा, फिर मैं आपको बताऊँगा तो आपको कनेक्ट कर पाओगे उन सारी चीज़ों से। तो बहुत ही हम लोग इसको बहुत अच्छे से डिकोड करने वाले हैं। तो गाइज, हमेशा से विवादों में रहने वाला इसराइल और पैलेस्टीन का मुद्दा एक बार फिर से जो है ना अपने चरम पे है। इसराइल में ज्यूज़ की आबादी काफ़ी ज़्यादा है, ये आपको पता होगा, और आज वर्ल्ड मैप में इसराइल एक ज्यूज़ कंट्री माना जाता है। बट एक टाइम था जब ज्यूज़ कम्युनिटी को बहुत एक्सप्लॉइट किया गया था, Hitler ने भी ज्यूज, ज्यूइज को काफ़ी प्रताड़ित किया था, और इन सब प्रताड़नाओं से परेशान ज्यूइश ने अपने लिए एक अलग कंट्री की डिमांड करी, इसीलिए, ठीक है। और ज्यूज़ ने अरब कंट्रीज़ और पैलेस्टीन में शरण लेनी शुरू कर दी थी। जब ज्यूज़ पैलेस्टीन में बसने लगे तब पैलेस्टीन पर ब्रिटिश क्राउन रूल करता था और ब्रिटिश गवर्नमेंट ने ज्यूज़ के लिए अलग कंट्री बनाने का समर्थन किया था, और ये मान लिया कि उन दिनों की ज्यूज़ की आबादी बढ़ती जा रही है तो अरब कंट्रीज़ में बसने की वजह से इस्लामिक लोग इस बात से जो है नाखुश थे काफ़ी, और इन्हें उन्हें इनसिक्योरिटी फील होने लगी थी। ओके, तो ये था काफ़ी शॉर्ट इंट्रो। तो अब हम लोग बिगिन करते हैं, राइट, एक एक करके सारा जो मैं डिकोड करूँगा आपको। तो ये लड़ाई जो है, आप एक बात समझ लो कि ये जो लड़ाई ना, ये जो है कोई और नहीं, ये ज़मीन और धर्म को लेकर ये लड़ाई लड़ी जा रही है। ओके, तो माना जा रहा है कि ये Israel Palestine कॉन्फ्लिक्ट में अब तक का जो है सबसे बड़ा हमला है। एक्चुअली इसे समझने के लिए हमें जेरूसलम कॉन्फ्लिक्ट को समझना पड़ेगा। तो चलो पहले उसको देख लेते हैं, काफ़ी शॉर्ट टर्म में मैं आपको समझा दूँगा और आप बहुत इजीली इस चीज़ को समझ जाओगे। तो सिंपल है, समझो, जब ब्रिटिश गवर्नमेंट अरब और ज्यूइश कॉन्फ्लिक्ट को सॉल्व नहीं कर पाई तो ये मुद्दा किसके पास चला गया, आपको पता है किसके पास जाता है, तो यूएन के पास जाता है। यूएन बोले तो यूनाइटेड नेशंस। तो जब ये यूनाइटेड नेशंस के हाथों में गया उस समय यूएन जो है एक न्यूली एस्टेब्लिश्ड ऑर्गेनाइजेशन था, राइट। आपको पता है कि वो एक इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन है। ओके, तो यूएन ने बाल्फोर डिक्लेरेशन के तहत इजराइल देश को बनाने की परमिशन दे दी, राइट। एंड 1948 में इजराइल वर्ल्ड मैप पे एग्जिस्टेंस में आ चुका था, जिसमें 48 परसेंट जियोग्राफिकल एरिया पैलेस्टीन को दिया गया था और 44 परसेंट इसराइल को। और जो बाकी का आपने बोला ये 100 परसेंट तो हुआ ही नहीं, तो बाकी का जो 8 परसेंट है ना वो जेरूसलम का हिस्सा था जिस पे जो लेके विवाद है, राइट। और उसे ना यूएन ने अपने हाथ में रखा कि भाई ये हम किसी को नहीं देंगे क्योंकि आप लोग फिर बहुत मचांड करोगे। तो जैसा कि हमने वीडियो की शुरुआत में देखा था कि ये धर्म से जुड़ा मुद्दा है, तो ये क्यों है, क्यों धर्म से जुड़ा मुद्दा है, पहले मैं आपको बता दूं। तो जेरूशलम को लेकर अरब लोगों का विवाद जो है काफ़ी पुराना है, क्योंकि अरब का कहना है कि जेरूशलम उनके हिस्से में आना चाहिए, क्योंकि इस्लाम की जो तीन पवित्र स्थान हैं उनमें से एक अल अक्सा मस्जिद जो है वहाँ स्थित थी। कहाँ? जेरूसलम में, ओके। तो इसीलिए वो लोग उसको अपने हिस्से में चाहते थे, राइट। तो जेरूशलम को लेकर अरब लोगों का विवाद जो है काफ़ी पुराना है, क्योंकि अरब का कहना है 1948 से अभी तक जो हर वॉर के बाद क्या हुआ ना कि इजराइल जो है अपना एरिया बोले तो लैंड को, जियोग्राफिकल एरिया को बढ़ाता गया, जिससे उस समय में पैलेस्टीन का ज्योग्राफिकल एरिया बहुत कम हो गया है। उस समय जो 44 परसेंट यूएन ने दिया था और आज के डेट में जो है पैलेस्टीन का जो एरिया है वो काफ़ी कम हो चुका है, ओके। और उस समय इजराइल का अस्तित्व में आना अरब देशों को बिल्कुल भी मंजूर नहीं था। अरब देशों का मानना था कि ये ब्रिटिशर्स की चाल है अपना वर्चस्व बनाए रखने की या फिर और बढ़ाने की। और इसके बाद ही जो है छः अरब कंट्रीज़ ने मिलकर जंग छेड़ दी, जिसे फर्स्ट अरब इजराइल वॉर 1948 के नाम से जाना जाता है, ठीक है। और उस समय ज्यूज जो इजराइल में रहते थे उनके लिए ये वॉर अस्तित्व की लड़ाई बन गई। एंड 1949 में वॉर एंड होने तक यूएन ने पार्टीशन प्लान के तहत जो एरिया पैलेस्टीन को दे रखा था उसमें से कई जगहों पर इजराइल ने अपना कब्जा जमा लिया, बिकॉज वॉर के में वो जो है इसको टैकल करने में सफल रहा। एंड गाजा पट्टी का हिस्सा जो है वो इजिप्ट के पास चला गया और वेस्ट बैंक का हिस्सा जो है वो जॉर्डन के पास चला गया था। और इसी वजह से पैलेस्टीन के लोगों के पास अपनी कोई ज़मीन नहीं बची थी, जिसकी वजह से लगभग सात लाख पैलेस्टीन रिफ्यूजीज़ को अरब कंट्रीज़ में बसना पड़ा। तो आप सोचो उनके अंदर खुन्नस तो पैदा होगी, जिसकी वजह से अरब कंट्रीज़ को इनसिक्योरिटी फील होने लगी कि कहीं ना कहीं ज्यूज़ के आ जाने से उनका अस्तित्व जो है वो खतरे में पड़ गया है, ओके। चलो फिर आगे बढ़ते हैं। तो फिर अब हम चलते हैं 1967 ईयर में, राइट। तो उन्नीस सौ सड़सठ में क्या हुआ? उन्नीस सौ सड़सठ में फिर से अरब और इजराइल के बीच जो है छः दिनों की एक जंग लड़ी गई थी, जिसको सेकेंड अरब इजराइल वॉर कहा जाता है। और इस बार इजराइल इतना स्ट्रांग हो चुका था कि गाजा पट्टी के साथ साथ इजिप्ट के बड़े हिस्सों पर भी उसने अपना कब्जा कर लिया। और उस समय इजराइल ऐसा देश बन चुका था जिससे आइसिस भी डरता था, ओके। तो ये आपको समझ में आ गया होगा, हमारा जो दो क्वेश्चंस थे उसको हमने सॉल्व कर लिया। तो अब चलते हैं आगे, देखते हैं कि hamas क्या है और इसका जन्म कैसे हुआ, ओके।
तो hamas पैलेस्टीन की ही एक ऑर्गेनाइजेशन है, एक ग्रुप है जो कि पैलेस्टीन की फ्रीडम की लड़ाई लड़ रहा है। एक्चुअली हुआ क्या था कि पैलेस्टीन में दो तरह की आबादी है, एक वो जो इस्लाम फॉलो करते हैं और दूसरे ज्यूज। तो यूएन ने जो पैलेस जो पार्टीशन प्लान लाया था जिसके तहत इसराइल का फॉर्मेशन हुआ था, वो प्लान इस्लामिक लोगों को बिल्कुल भी मंजूर नहीं था और वहीं दूसरी तरफ ज्यूज़ को पार्टीशन प्लान से कोई भी दिक्कत नहीं थी। तो अब उन्हीं इस्लामिक लोगों में से कुछ-कुछ लोग सामने आने लगे जो कि पैलेस्टीन की हक की लड़ाई लड़ना चाहते थे, ओके, और जो है अपना कब्जा कर, अपना कब्जा वापस चाहते थे और वर्ल्ड मैप से इजराइल का नामो निशान मिटा देना चाहते थे। बस इसी कोशिश में जो पूरा करने के लिए जो बना वो ग्रुप था hamas ग्रुप फॉर्म हुआ। और जैसे मैंने आपको बताया था कि hamas ग्रुप और पीएलओ में क्यों नहीं पट-, पटती है, बनती है, तो hamas ग्रुप पीएलओ यानी कि पैलेस्टीन लिबरलाइजेशन ऑर्गेनाइजेशन से चिढ़ता था, क्योंकि hamas को लगता था कि पीएलओ इसराइल के साथ काफ़ी जेंटल तरीके से बिहेव करता है और hamas के लोगों का मोटिव अलग था, उन्हें तो अपना कब्जा वापस चाहिए था। तो hamas इसराइल को पहले की तरह मैप से हटा देना चाहता था और उसका अस्तित्व ख़त्म कर देना चाहता है। आज भी जो है ये था नहीं, ये है, आप समझो कि वो मैप से अभी भी हटाना चाहता है और उसका अस्तित्व को मिटा देना चाहता है। तो नाइन्टीज़ में इस तरह के हमलों से hamas में जो है काफ़ी कट्टरता, कट्टरता बनी रही और उसकी वजह से उन्होंने गाजा पट्टी पर अपना कब्जा कर लिया। ओके, फिर चलते हैं हम 2006 की तरफ। तो 2006 में क्या हुआ, hamas ग्रुप ने पैलेस्टीन में इलेक्शन लड़ा और पीएलओ को इलेक्शन में हराया भी, बिकॉज hamas पीएलओ को एक बायस्ड ऑर्गेनाइजेशन समझता था। बट, बट, बट 2007 में दोनों ग्रुप्स में, जैसे मैंने आपको बताया था ना, आपस में ये लोग लड़ने भी लगे, तो दोनों ग्रुप में सिविल वॉर हुई और पैलेस्टीन दो हिस्सों में बट गया, राइट। और वेस्ट बैंक वाला हिस्सा पीएलओ का हो गया और ये जो गाजा पट्टी का हिस्सा जो है वो hamas ग्रुप का हो गया, राइट। तो ये आपको समझ में आ गया होगा कि दोनों ऑर्गेनाइजेशन का मोटिव एक होते हुए भी दोनों ऑर्गेनाइजेशन एक साथ काम क्यों नहीं करते, राइट। और इसमें कहा जाता है कि इसमें इसराइल का भी बड़ा हाथ है। जब कोई एक ग्रुप स्ट्रांग होता है तो वो दूसरे ग्रुप को सपोर्ट कर देता है, और जब कोई इन दोनों के आपस में बनने लगती है तो कुछ ना कुछ ऐसे काम कर देता है कि दोनों की आपस में ना बने, ताकि ये लोग आपस में ही लड़ते भिड़ते रहें। तो ऐसा एक कहा जाता है कि ये इसराइल की भी एक स्ट्रेटेजी, मास्टरमाइंड, मास्टर गेम है। ओके, तो चलो अब हम अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं कि hamas ने अभी ही क्यों वार किया। तो गाइज इसकी पहली वजह यह हो सकती है कि इसराइल पैलेस्टीन के खराब रिश्ते, राइट। हालांकि 1992 के दौर में इन दोनों के जो है ना संबंध काफ़ी अच्छे हुआ करते थे, बट अभी के हालातों के तहत इन दोनों के रिलेशन बहुत ही कमज़ोर हो चुके हैं, क्योंकि पैलेस्टीन ने वेस्ट बैंक में इसराइल की जो छापेमारी की इसी साल, जिसकी वजह से 300 से ज़्यादा लोगों की जान गई थी। एंड जेरूसलम की जो अल अक्सा मस्जिद है, जो कि मैंने बताया कि इस्लाम के पवित्र तीन स्थानों में से एक है, उस पर इसराइल की पुलिस ने रेड की थी और बीच-बीच में छोटे-छोटे हमले जैसे और इसके अलावा एयर स्ट्राइक भी हुई थी इसी साल, जिसकी वजह से पैलेस्टीन के जो सिटीजन है उनमें बहुत जो है अंदर से क्रोध था और hamas ग्रुप उसी का फ़ायदा उठा रहा है, अपने सिविलियंस के जो रोष का फ़ायदा उठाने की कोशिश कर रहा है। और तीसरा रीज़न जो है गाइज ये हो सकता है कि इसराइल की सोसाइटी का डिवाइडेड होना। अब ये शायद बहुत लोगों को नहीं पता होगी, एक्चुअली इसराइल की जो अभी करंट गवर्नमेंट है वो एक राइट विंग, विंग गवर्नमेंट है, जिसकी वजह से गवर्नमेंट ने सिस्टम में कई रिफॉर्म्स लाए जिससे गवर्नमेंट और भी स्ट्रांग हो सके, जैसे जुडिशरी की पावर कम कर देना और भी तरह-तरह के बदलाव किए गए, जिसकी वजह से इसराइल का खुद का सिस्टम जो है ना दो हिस्सों में काम करने लग गया, जिसके अगेंस्ट गवर्नमेंट के ही लोग खड़े हो गए और इन्हीं सब कारणों की वजह से इसराइल इंटरनली काफ़ी वीक पड़ गया था। तो हो सकता है कि hamas जो है इसी का फ़ायदा उठाना चाहता हो इस टाइम पे, क्योंकि अभी सिनेरियो भी ऐसा है कि सिविल एंड मिलिट्री के भी कई लोग इसराइल गवर्नमेंट के अगेंस्ट हैं। और लास्टली फोर्थ जो रीज़न है वो जियोपॉलिटिकल हो सकता है, जैसा कि हमने डीएनए जो हमारे चैनल पे आपको रोज़ मिलता है डेली न्यूज़ एनालिसिस, उसमें भी कवर किया था कि पिछले कुछ सालों में इसराइल के जो रिश्ते हैं ना वो अरब कंट्रीज़ के साथ जो है नॉर्मलाइजेशन की तरफ बढ़ चुके हैं। अभी हाल फिलहाल में अरब के क्राउन प्रिंस मोहम्मद बिन सलमान ने एक इंटरव्यू में कहा था कि दोनों देशों के संबंध धीरे-धीरे सुधर रहे हैं। अब आप इसमें एक जो है मतलब समझो, और अरब इस्लाम की दो सबसे बड़ी इंपॉर्टेंट मस्जिद वहीं पे है, आपको ये चीज़ तो पता होगी। तो इस वजह से मिडिल ईस्ट की जितनी भी इस्लामिक कंट्रीज़ हैं वो इसराइल के सपोर्ट में आ जाएंगी। तो इसी से जो है hamas डरता है कि कहीं उनकी फंडिंग जो है ना, ग्रुप को मिलने वाली फंडिंग ना बंद हो जाए, अगर रिश्ते सुधर जाएंगे, राइट, तो हो सकता है कि उनको जो फंडिंग मिलती है इन कंट्रीज से वो बंद हो जाए। तो इन्हीं सब कारणों से हो सकता है कि hamas ग्रुप ने इसराइल पर हमला करने का सबसे बड़ा रीज़न यही है। अभी तक जितने भी बड़ी कंट्रीज़ हैं सबको यही लगता है, क्योंकि इस हमले के बाद जो है अरब कंट्रीज़ ने बोला और मोहम्मद बिन सलमान ने भी बोला कि ये जो नॉर्मलाइजेशन का फंडा था जो हम सोच रहे थे वो अब फ्रीज्ड हो चुका है। फ्रीज्ड मतलब सोचो उस पर बर्फ़ की कई मोटी परत जम चुकी है। तो hamas जो है अपने उस मोटिव में तो एक तरह से समझो कामयाब हो चुका है कि भाई उनका जो अस्तित्व है वो बना रहे, लोग, अ, जो अरब कंट्रीज़ है वो उनकी मदद करते रहे। तो गाइज आपको क्या लगता है मुझे कमेंट में बताना कि असली मकसद क्या हो सकता है। और ऐसे ही जो है डिकोडिंग, कोई भी चीज़ को बहुत ही आसान भाषा में डिकोड करने के लिए बोले तो रटने नहीं समझने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। और आपको किसी टॉपिक पे इन डेप्थ आपको शॉर्ट फॉर्म में काफ़ी छोटे समय में पूरी चीज़ अगर किसी केस को समझना है तो आप हमें कमेंट में बताओ, हम उसकी भी डिकोडिंग करेंगे, उसकी भी Case Study करेंगे आपके लिए काफ़ी आसान भाषा में, जिसमें आपको रटना नहीं पड़े, आप आराम से समझ जाओ। तो चलो फिर गाइज मिलते हैं अगली वीडियो में। बाय, टेक केयर। हाँ, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हो तो सब्सक्राइब जरूर कर लेना।